Hello everyone, welcome to IFAS। तो आज के सेशन में हम लोग जानेंगे कि कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स, अगर आप IIT JAM exam crack करना चाहते हो तो आज के सेशन में आठ इंपॉर्टेंट टिप्स मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो इनको बिल्कुल आप लोगों को फॉलो करना चाहिए अगर आप टॉप के आईआईटी में जाना चाहते हो, IIT JAM एग्जाम में अच्छा रैंक लाना चाहते हो। तो चलिए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। कौन कौन सी बातों का आपको ख्याल रखना है उस पर हम चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि आपको एग्जाम पैटर्न और सिलेबस के बारे में पता हो। मतलब आपको IIT JAM का एग्जाम पैटर्न और सिलेबस कंप्लीटली पता हो कि भाई इस एग्जाम में तीन सेक्शन होते हैं, किस सेक्शन से कितने क्वेश्चन आते हैं, सिलेबस क्या है। और मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपने देख लिया सिलेबस, तो किस टॉपिक से कौन से क्वेश्चन और कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपको ये भी पहचानना होगा कि हाई वेटेज टॉपिक क्या है और ऐसे टॉपिक जहां से एग्जाम में हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन्हें भी आपको पता करना होगा और ऐसे टॉपिक को बहुत स्ट्रांग बनाना होगा। सेकेंड, आपको क्या करना पड़ेगा, सिर्फ ऐसा नहीं कि चलो ठीक है आपने सिलेबस देख लिया, आपने पेपर एनालिसिस देख लिया, आपने एग्जाम पैटर्न देख लिया तो हो गया, ऐसा नहीं। अब आपको क्या करना है, अब आपके एग्जाम के लिए दस महीने का समय है, तो उन दस महीने के अकॉर्डिंग आपको क्या करना होगा, एक स्टडी प्लान बनाना होगा, उस प्लान को फॉलो करना होगा। हो सकता है अगर आप कॉलेज जा रहे हैं तो कॉलेज को ध्यान में रखते हुए कॉलेज से आने के बाद कितना टाइम कॉलेज के लिए पढ़ेंगे, कितना टाइम आप IIT JAM एग्जाम को देंगे, एक प्रॉपर शेड्यूल बना लीजिए और उस शेड्यूल को फॉलो करिए ताकि एग्जाम तक आप अपने आप को अच्छे से प्रिपेयर कर सकें। और उसके साथ साथ आपको क्या करना है, मैथमेटिक्स में अगर कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता है उस एग्जाम को क्रैक करने के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है कि आपको काउंटर एग्जाम्पल का पता हो। तो अब आने वाले दस महीने में आप लोगों को काउंटर एग्जाम्पल पर काम करना है। काउंटर एग्जाम्पल का मतलब यह है कि जैसे कि मान लीजिए एक क्वेश्चन है जहां पर तीन ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन दिए गए हैं, अब इसमें से कोई एक करेक्ट है तो तीन इनकरेक्ट होंगे, तो उन तीन इनकरेक्ट ऑप्शन को गलत साबित करने के लिए आपके पास कोई एग्जाम्पल होना चाहिए। अगर आपके पास एग्जाम्पल है तो तीन ऑप्शन अगर आप गलत साबित कर दोगे तो बचा हुआ एक करेक्ट हो जाएगा। तो इसी को हम काउंटर एग्जाम्पल कहते हैं। किसी भी स्टेटमेंट को गलत साबित करने के लिए हम जो एग्जाम्पल यूज करते हैं काउंटर एग्जाम्पल कहलाता है। अगर आप काउंटर एग्जाम्पल बनाने की टेक्निक स्ट्रॉन्ग कर लेते हो तो आधा एग्जाम आप वहीं पर क्रैक कर जाते हो और आधा एग्जाम फिर आपको एग्जाम में जाकर कॉन्सेप्ट जो आपने पढ़ा है, क्वेश्चन के प्रैक्टिस किया, उन सारी चीज़ों पर डिपेंड करता है। मतलब एग्जाम क्रैक करने के लिए एटलीस्ट मैथमेटिक्स का काउंटर एग्जाम्पल स्ट्रांग होना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट आपका आता है कि सिम आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है, नए क्वेश्चन की प्रैक्टिस, कॉन्सेप्ट तो क्लियर करना ही है, उसके साथ साथ क्वेश्चन प्रैक्टिस मैथमेटिक्स के लिए बहुत जरूरी है। क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए, टेस्ट दीजिए, देखिए जो आप टॉपिक पढ़ रहे हो क्या वहां से आप क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो, सारी चीजें प्रॉपर चल रही है या नहीं चल रही है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देने का ये फायदा होता है ना, तो आपको पता चलता है कि भाई एग्जामिनर क्या सोचकर पेपर बनाता है, कौन से टॉपिक से कितने ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। और उसके साथ साथ क्वेश्चन के लेवल के बारे में आपको आइडिया लगता है, अच्छा इस लेवल के क्वेश्चन आते हैं तो मुझे इससे थोड़ा ज्यादा लेवल के क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे ताकि जब आप एग्जाम में जाओ तो आपके लिए बहुत डिफिकल्ट ना हो एग्जाम, ठीक है। देन आपको क्या करना है, रिवीजन। पढ़ने के बाद आपको समय समय पे आप रिवीजन भी करते रहे, क्योंकि अगर आप रिवाइज नहीं करेंगे तो पिछली चीजें आप भूल सकते हो। तो समय के साथ साथ आपको रिवीजन करना है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, टेस्ट देना है, मॉक टेस्ट देना है। देन आपको क्या करना है नेक्स्ट, नेक्स्ट आपको ना अपना जो प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल है उससे डेवलप करना है, मतलब क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका, नए नए अप्रोच से उसे सॉल्व करना होगा। तो ये हम तब सीख पाते हैं जब हम मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं। तो अगर आपका क्वेश्चन सॉल्व करने का अप्रोच अच्छा हो जाए, क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका अच्छा हो जाए, तो फिर आप लोगों के लिए एग्जाम आसान हो जाता है। देन अगर पॉसिबल हो, इज नेसेसरी नहीं है, अगर पॉसिबल हो तो आप किसी कोचिंग की मदद ले सकते हो। यहाँ से एक्चुअली ये होगा ना तो आपको एक कंसाइज वे में मिल जाएगा कितना पढ़ना है, एग्जाम में कितना पूछा जाता है, उतना ही आपको सिर्फ पढ़ना है, किस लेवल के क्वेश्चन आते हैं वहाँ से क्वेश्चन वगैरह, ये सारी चीज़ें आप लोगों को आसानी से मिल जाती है और एग्जाम के अकॉर्डिंग वो आपको प्रिपेयर कराते हैं। अगर पॉसिबल हो तो आप कोचिंग भी ज्वाइन कर सकते हो। नेक्स्ट आपको क्या करना है, काम काम रहना और कॉन्फिडेंस रहना है कि भाई इस बार का जैम एग्जाम मैं क्रैक करूंगा। अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखिए, अपने ऊपर विश्वास रखिए। तो ये कुछ आठ बातें हैं जो आप लोगों को क्या करना है, अगर आप जैम 25 का एग्जाम क्रैक करना चाहते हो तो इन बातों को आपको बिल्कुल फॉलो करना चाहिए। जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा कि previous year question paper solve करना जरूरी है, क्वेश्चन की प्रैक्टिस सॉल्व करना जरूरी है, मॉक टेस्ट देना जरूरी है। तो बात आती है ये सारी चीज़ें आप लोगों को कहाँ मिलेंगी, तो उसका एक ही जवाब है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को IFAS के ऐप में फ्री में मिल जाएंगी। आप क्या करिए, प्ले स्टोर से IFAS का ऐप डाउनलोड कर लीजिए और अपने आप को रजिस्टर कर लीजिए। ध्यान रखिए, रजिस्टर करते वक्त आपको एग्जाम क्या सेलेक्ट करना है, IIT JAM Mathematics. जब आप रजिस्टर करेंगे, IIT JAM exam में जाएंगे तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपको मिल जाएगा, डाउनलोड कर लीजिए। पेपर एनालिसिस मिलेगा, मतलब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। कट ऑफ मिलेगा, नंबर ऑफ स्टूडेंट मिलेगा, रैंकर्स की स्ट्रेटजी मिलेगी, अगर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हैं, प्राइम क्लासेस, तो ये सारी चीज़ें एग्जाम से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन आप चाहते हैं, सारी चीज़ें IFAS के ऐप में फ्री में मिल जाएंगी। तो अगर आप लोगों ने अभी तक IFAS का ऐप नहीं डाउनलोड किया तो फटाफट डाउनलोड कर लीजिए। फिलहाल के सेशन में इतना ही। Thank you so much.